Hey guys, so welcome to the Thursday Q and A. So आज का सवाल है बाय मन आचार्य जी। अ, वो पूछते हैं how is American Psychologist Journal and how is the probability of my acceptance, please reply. Okay, so, uh, American Psychologist Journal जो है वो आपका साइकोलॉजिकल science, एजुकेशन और पॉलिसी के पेपर्स जो हैं जो इस टॉपिक से जुड़े हुए हैं उन पेपर्स को पब्लिश करता है। इसका इम्पैक्ट फैक्टर अराउंड 10 है और यहाँ पर आपको मैन्युस्क्रिप्ट के साथ-साथ अपना एक कवर लेटर भी सबमिट करना होता है आप जब इस जर्नल में सबमिट करने जाएंगे। अब जहाँ तक बात रही आपका प्रोबेबिलिटी ऑफ एक्सेप्टेंस, तो वहाँ पर you have to make it very very sure कि आपके जो को ऑथर्स हैं जो आपके साथ इस वाले आपके आर्टिकल में हैं उनके, उनका प्रीवियस एक्सपीरियंस रहा हो 10 इम्पैक्ट फैक्टर के जर्नल में आर्टिकल को पब्लिश करने का। पहली चीज़, जो आपका कॉरस्पॉन्डिंग ऑथर है वो भी और जो आपका को ऑथर्स हैं वो भी, एक चीज़। दूसरी चीज़, you have to make sure कि आपका जो काम है वो उस लेवल का हो जिस लेवल का काम उस जर्नल में पहले से पब्लिश हो रहा है। अब वो आपको कैसे मालूम पड़ेगा? उसके लिए आपको वो जर्नल के प्रीवियस वॉल्यूम्स को स्क्रॉल डाउन करना है, उन, उनमें सर्च करना है कि क्या आपके काम से जुड़ा हुआ कोई और आर्टिकल आज तक उन्होंने पब्लिश किया है। और जब आपको वो आर्टिकल मिले तो उस आर्टिकल के काम को आपने ऑब्जर्व करना है कि हाँ उन्होंने किस तरह का काम कर रखा है और क्या मेरा काम उनके टाइप के काम तक मैच कर रहा है या नहीं। अगर कर रहा है तो आपका प्रोबेबिलिटी ऑफ एक्सेप्टेंस थोड़ी अच्छी है। अगर उसके आसपास भी नहीं है आपका काम तो आप यहाँ पर सबमिट करके अपना टाइम वेस्ट मत करें, क्योंकि ये बहुत ही हाई इम्पैक्ट फैक्टर जर्नल है। अगर काम सही नहीं है, आपके ऑथर्स जो हैं उनका प्रीवियस एक्सपीरियंस इस तरह के जर्नल में नहीं है, तो वो आपको डेस्क से ही आपका जो आर्टिकल है वो आ जाएगा, आपको कोई फीडबैक भी नहीं मिलेगा, कोई पीयर रिव्यू भी नहीं आएगा। माइट बी सबमिट करने के 5-6 दिन के अंदर अंदर ही आपको आपका वो आ जाए कि नहीं, we can not take your we can not take your article. So ये चीज़ों को, ये फैक्टर्स को जो भी मैंने आपके साथ बात की है उनको एक बार कंसिडर कर, कर लेना and then only go ahead and submit your article. Till the next week, take care.